कहीं आपका PAN Card expired तो नहीं हो गया है, क्या आपने कभी चेक किया है कि कितनी इसके expiry है और कब तक ये valid है? इस सबकी जानकारी जानने के लिए हमारी वीडियो क्वेंट तक जरूर देखेगा पहला आपको बता दे कि PAN Card एक ऐसा document है जिसे financial transaction के तोर पर इस्तमाल किया जाता है bank account फिने से लिकर ITR भरने तक PAN Card एक valid document है बेसिकली इसको सबसे बड़ा legal identity card माना जाता है आई अब ये जान लेते हैं कि कौन जारी करता है PAN Card आपको बता दे कि PAN को NSDL यानि कि National Securities Depository Limited जारी करता है और इसकी validity कितने दिनों तक रहती है इसकी जानकारी होना जरूरी है PAN Card की validity life type तक रहती है क्योंकि व्यक्ति की मृतियों के बाद भी PAN Card को रद कराया जा सकता है या फिर debt certificate की मदद से सभी जानकारी जगाओं पर KYC अपडेट कराया जा सकता है PAN Card की expiry date किसी व्यक्ति की मृत्यू के बाद ही होती है PAN Card पूरे जीवन में valid रहता है PAN Card में 10 अंको का alpha-nomeric number होता है PAN number में जिस व्यक्ति का PAN Card है उसकी जानकारी होती है लीकल तोर पर एक व्यक्ति एक ही PAN Card अपने पास रख सकता है एक से जादा PAN Card होने पर जुर्माना यानि penalty देनी होती है क्योंकि यह गैर कानूनी होता है Income Tax Act 1961 के section 272b के हिसाब से एक से जादा PAN Card रखने पर 10,000 रुपए का जुर्माना लग सकता है वहीं आप PAN को online और offline दोनों तरह से surrender पर सकते हैं आपको साथ में यह भी बता दे कि कैसे बनाए जाता है PAN Card तो आपको बता दे कि PAN Card को आप घर बैटे बहदराम से online बनवा सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको e-filing portal पर जाकर screen पर आ रहाए इस OTP के जरी आप अपना verify कर सकते हैं आपको e-PAN द्वारा आपका PAN मिल जाएगा आप चाहे तो इसको फिसिकल कार्ड के रूप में भी पास सकते हैं अगर आपको भी अपना PAN सरेंडर करना है या आपको PAN बनवाना है तो आप इन स्टेप्स को फॉलो करके बनवा सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना